नमस्ते दोस्तों, आज भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा लिखी हुई कहानी मौसी आपके लिए लेकर आई हूँ। इस कहानी का प्रकाशन हंस पत्रिका में अक्टूबर 1934 यानी 1934 को हुआ था। तो आइए कहानी का आनंद लें। मानव जीवन के विकास में एक ऐसा स्थल आता है जब वह परिवर्तन पर भी विजय पा लेता है। जब हमारे जीवन का उत्थान या पतन न हमारे लिए कुछ विशेषता रखता है, न दूसरों के लिए कोई कौतूहल। जब हम केवल जीवित रहने के लिए ही जीवित रहते हैं और वह मौत आती है, पर आती नहीं। बिब्बो जीवन की उसी मंजिल पर थी। मोहल्ले वाले उसे सदैव वृद्धा ही जानते, मानो वह अनंत के गर्भ में वृद्धा ही उत्पन्न होकर एक अनंत अचिंत्य काल के लिए अमर हो गई थी। उसकी बात उसके बेटों की नई नवेलियाँ उसका हृदय न दुखाने के लिए मान लेती थीं। उसका कभी इस विस्तृत संसार में कोई भी न था। यह कल्पना का विषय था। अधिकांश के विश्वास कोश में वह जगन्नियंता के समान एकाकी थी, पर वह कभी युवती भी थी। उसके भी नेत्रों में अमृत और विष था। झंझा की दया पर खड़ा हुआ रूखा वृक्ष भी कभी धरती का हृदय फाड़कर निकला था, वसंत में लहलहा उठता था और हेमंत में अपने विरही जीवन यापन करता था। पर यह सब वह स्वयं भूल गई थी। जब हम अपने असंख्य दुखद स्मृतियाँ नष्ट करते हैं तो स्मृति पटल से कई सुख के अवसर भी मिट जाते हैं। हाँ, जिसे वह न भूली थी, उसका भतीजा, बहन का पुत्र, वसंत था। आज भी जब वह अपनी गौवों को सानी कर कच्चे आँगन के कोने में लौकी और कुमड़े के बेलों को सवार कर प्रकाश या अंधकार में बैठती, उसकी मूर्ति उसके सम्मुख आ जाती। वसंत की माता का देहांत जन्म के दो महीने बाद हो गया था और पैंतीस वर्ष पूर्व उसका पिता पीले और कुम्हलाए मुख से यह समाचार और वसंत को लेकर चुपचाप उसके सम्मुख खड़ा हो गया था। इससे आगे की बात बिब्बो स्वप्न में भी नहीं सोचती थी। कोढ़ी यदि अपना कोढ़ दूसरों से छिपाता है तो स्वयं भी उसे नहीं देख सकता। इसके बाद का जीवन उसका कलंकित अंग था। वसंत का पिता वहीं रहने लगा। वह बिब्बो से आयु में कम था। बिब्बो, एकाकी बिब्बो ने सोचा, चलो क्या हर्ज है। पर वह चला ही गया और एक दिन वह और वसंत दो ही रह गए। वसंत का बाप उन अधिकांश मनुष्यों में था जो अतृप्ति के लिए ही जीवित रहते हैं, जो तृप्ति का भार नहीं उठा सकते। वसंत को उसने अपने हृदय के रक्त से पाला, पर लगते ही वह उड़ गया और फिर वह एकाकी रह गई। वसंत का समाचार उसे कभी कभी मिलता था।
दस वर्ष पहले वह रेल की काली वर्दी पहनकर आया और अपने विवाह का निमंत्रण दे गया। इसके पश्चात सुना कि वह किसी अभियोग में नौकरी से अलग हो गया और कहीं व्यापार करने लगा। बिब्बो कहती कि उसे इस बातों में तनिक भी रस नहीं है। वह सोचती कि आज यदि वसंत राजा हो जाए तो उसे कोई हर्ष न होगा और कल उसे अगर फांसी हो जाए तो उसे कोई शोक न होगा। और जब मोहल्ले वालों ने प्रयत्न करना चाहा कि दूध बेचकर जीवन यापन करने वाली मौसी को उसके भतीजे से कुछ सहायता दिलाई जाए तो उसने उसका घोर विरोध किया। दिन दो घड़ी चढ़ चुका था, बिब्बो की दोनों बाल्टियाँ खाली हो गई थीं। वह दुधाड़ी का दूध आग पर चढ़ाकर नहाने जा रही थी कि आँगन में एक अधेड़ पुरुष पाँच वर्ष के लड़के की अंगुली थामे आकर खड़ा हो गया। अब ना होगा कुछ, बारह बज गए। वृद्धा ने कटु स्वर में कुछ शीघ्रता से कहा, नहीं मौसी। बिब्बो उसके निकट खड़ी होकर उसके मुँह की ओर घूर कर स्वप्निल स्वर में बोली, वसंत? और फिर चुप हो गई। वसंत ने कहा, मौसी तुम्हारे सिवा मेरा कौन है? मेरा पुत्र बेमाँ का हो गया। तुमने मुझे पाला है, इसे भी पाल दो, मैं सारा खर्चा दूँगा। बिब्बो को आश्चर्य था कि वसंत अभी से बूढ़ा हो चला था और उसका पुत्र बिल्कुल बसंत के और अपने बाबा के समान था। उसने कठिन स्वर में कहा, बसंत तो चला जा, मुझसे कुछ ना होगा। वसंत विनय की मूर्ति हो रहा था और अपना छोटा सा संदूक खोलकर मौसी को सौगातें देने लगा। वृद्धा एक महीने पश्चात तोड़ने वाली लौकियों को छांकती हुई वसंत से जाने को कह रही थी, पर उसकी आत्मा में एक विप्लव हो रहा था। उसे ऐसा भान होने लगा जैसे वह फिर से युवती हो गई और एक दिन रात्रि की निस्तब्धता में वसंत के पिता ने जैसे स्वप्न में उसे थोड़ा सा चूम लिया और वह वसंत को वक्ष में चिपकाकर सिसकने लगी। कुछ भी हो, पर वह वसंत के पुत्र की ओर आँख उठाकर भी न देखेगी, वह उसे कदापि न रखेगी, यह निश्चय था। वसंत निराश हो गया था, पर सवेरे जब वह बालक मन्नू को जगाकर ले जाने के लिए प्रस्तुत हुआ, बिब्बो ने उसे छीन लिया और मन्नू और दस रुपए के नोट को छोड़कर वसंत चला गया। बिब्बो का दूध अब न बिकता था। तीनों गायें एक के बाद एक बेच दी। केवल एक मन्नू की बछिया रह गई थी। कुंभड़े और लौकी के ग्राहकों को भी अब निराश होना पड़ता था। मन्नू पीला, कांतिहीन, आलसी, सिंदूरी, चंचल और शरारती हो रहा था।
महीने में पाँच रुपया मनी ऑर्डर वसंत भेजता था। एक ही साल में बिब्बो ने मकान भी बंधक रख दिया। मन्नू की सभी इच्छाओं की पूर्ति अनिवार्य थी। बिब्बो फिर समय की गति के साथ चलने लगी। मोहल्ले में फिर उसकी आलोचना प्रत्यालोचना आरंभ हो गई। मन्नू ने उसका संसार से फिर से संबंध स्थापित कर दिया, जिसे छोड़कर वह आगे बढ़ गई थी। पर एक दिन साँझ को अकस्मात वसंत आ गया। उसके साथ ठिगनी गेहुए रंग की एक स्त्री थी। उसने बीबो के चरण छुए, चरण दबाए और फिर कहा, मौसी, न हो मन्नू मुझे दे दो, मैं तुम्हारा यश मानूँगी। वसंत ने रोना मुँह बनाकर कहा हाँ किसी का जीवन संकट में डालने से तो यह अच्छा है। ऐसा जानता तो मैं विवाह ही क्यों करता? मौसी ने कहा अच्छा उसे ले जाओ। मन्नू दूसरे घर में खेल रहा था। वृद्धा ने कांपते हुए पैरों से दीवार पर चढ़कर उसे बुलाया। वह कूदता हुआ आया। नई माता ने उसे हृदय से लगा लिया। बालक कुछ समझ न सका। वह मौसी की ओर भागा। बिब्बो ने उसे दुत्कारा, जा, दूर हो जा। बेचारा बालक दुत्कार का अर्थ समझने में असमर्थ था। वह रो पड़ा। वसंत हतबुद्धि सा खड़ा था। बिब्बो ने मन्नू का हाथ पकड़ा, मुँह धुआया और आँगन के ताक से जूते उतारकर पहना दिए। वसंत की स्त्री मुस्कुराकर बोली, मौसी, क्या एक दिन भी न रहने दोगी? अभी क्या जल्दी है? पर बिब्बो जैसे किसी और लोक में पहुँच गई हो, जहाँ यह स्वर क्या, संसार का कोई स्वर न पहुँच सकता हो। पलक मारते मन्नू के खेल की, प्यार की, दुलार की सभी वस्तुएँ उसने बाँध दी। मन्नू को भी समझा दिया कि वह सैर करने अपनी नई माँ के साथ जा रहा है। मन्नू उछलता हुआ पिता के पास खड़ा हो गया। बिब्बो ने कुछ नोट और रुपए उसके सम्मुख लाकर डाल दिए। ले अपने रुपए। वसंत धर्म संकट में पड़ा था, पर उसकी अर्धांगिनी ने उसका निवारण कर दिया। उसने रुपए उठा लिए। मौसी, इस समय हम लोग असमर्थ हैं, पर जाते ही अधिक रुपए भेजने का प्रयत्न करूँगी। तुमसे हम लोग कभी उऋण नहीं हो सकते। मन्नू माता पिता के घर बहुत दिनों तक सुखी न रह सका। महीने में दो बार रोगग्रस्त हुआ। नई माँ भी मन्नू को पाकर कुछ अधिक सुखी न हो सकी। अंत में एक दिन रात भर जागकर वसंत स्त्री के रोने धोने पर मन्नू को लेकर फिर से मौसी के घर चल दिया। वहाँ पहुंचकर उसने देखा कि मौसी के जीर्ण द्वार पर कुछ लोग जमा हैं। वसंत के इक्के को घेर कर उन्होंने कहा, यह आपकी मौसी हैं? आज पाँच दिन से द्वार बंद है, हम लोग सभी आशंकित हैं।
द्वार तोड़कर लोगों ने देखा, वृद्धा पृथ्वी पर एक चित्र को आलिंगन किए नीचे पड़ी है, जैसे वह मरकर अपने मानव होने का प्रमाण दे रही हो। वसंत के अतिरिक्त किसी ने न जाना कि वह चित्र उसी के पिता का था, पर वह यह भी न जान सका कि वह वहाँ क्यों था। आप सुन रहे थे भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा लिखी हुई कहानी, मौसी, मेरी यानी Shweta की आवाज़ में। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। नमस्ते दोस्तों, आज भुवनेश्वर प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा लिखी हुई एक कहानी आपके लिए लेकर आई हूँ। कहानी का नाम है मास्टरनी। इस कहानी का प्रकाशन 9 मई 1938 को हुआ था। तो आइए कहानी का आनंद लें। एक रोज सुबह से पानी बरस रहा था। साँझ तक वह पहाड़ी बस्ती एक अपार और पीले धुंधलके में डूब सी गई थी। छिपे हुए सुनसान रास्ते, बदनुमा खेत छोटे छोटे एकरस मकान, सब उस पीली धुंध के साथ मिलकर जैसे एकाकार हो गए थे। औरतें घरों के दरवाजे बंद किए सूत सुलझा रही थीं और आदमी पास के गाँव में गए थे। वहाँ मिशन का एक क्वार्टर था और एक भट्टी थी। वाकई वहाँ बारिश की धीमी एक रस और मुलायम छपाछप की कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। चार बजने के कुछ ही मिनट पहले एक कॉटेज का दरवाज़ा खुला। यह कॉटेज मामूली मकानों से भी नीची और छोटी थी। उसके चरमराते हुए लकड़ी के जीने से पाँच छह लड़के लड़कियाँ उतरकर बूढ़े किसानों की तरह झुककर अपने बस्तों से बारिश बचाते चुपचाप घुमावदार रास्ते पर चलकर आँखों से ओझल हो गए। जब तक वह दिखाई देते रहे, उनकी मास्टरनी तनी हुई चुपचाप खड़ी उसी ओर देखती रही। फिर वह दरवाजे को मजबूती और अवज्ञा से बंद करके भीतर चली गई। वह एक अधेड़ ईसाई औरत थी, कठिन और गंभीर। दो साल पहले ईसाइयों के इस गाँव में आकर एक हिंदुस्तानी मिशनरी की मदद से उसने यह स्कूल खोला था। इन दोनों सालों में उसका चेहरा और भी लंबा, और भी पीला, और भी चिड़चिड़ा हो गया था। गाँव में रहते हुए भी वह गाँव से जैसे अलग थी। स्त्रियाँ उससे डरती थी, मर्द उसको एक मर्दानी अवज्ञा से देखते थे। आज इतने नीले पीले पहाड़ों और घनी धुंध के सामने वह कांप सी उठी और दिन भर अपने दोनों हाथों को बगल में इधर उधर फिराती रही। इसके बाद बस्ती फिर सुनसान हो गई। सिर्फ़ एक मास्टरनी ने अपना द्वार खोलकर झांका और फिर तुरंत ही बंद कर लिया। करीब छह बजे जब धुंध का पीलापन पहाड़ों के साथ नीला हो रहा था, आखिरकार बस्ती में एक मानव दिखाई दिया।
लंबा रोगी सा एक सोलह सत्रह साल का लड़का। पुराना फौजी कोट पहने था। कॉलर के बाहर उसने अपनी मैली कमीज निकाल रखी थी। कीचड़ बचाने के लिए वह सड़क के इस तरफ़ से उस तरफ़ मेंढकों की तरफ़ फुदक रहा था। लकड़ी के घुने हुए जीने पर आकर उसने संतोष की सांस ली और भीगे कुत्ते की तरह अपने आप को झाड़कर जीने पर चढ़ गया। लूसी बहन, बड़ा अंधेरा है। पास आते ही वह चिल्ला उठा। टुट्टू? मास्टरनी ने अपने हाथ को छोड़कर कहा और फिर धीरे धीरे चलकर छत से टंगी हुई लालटेन जला दी। उस छोटे से गंदे और अंधेरे कमरे में रोशनी लालटेन से खून की तरह बहने लगी। इस बीच टुट्टू बारिश और रास्ते पर भुनभुनाकर अपने बड़े और भारी कोट को टांगने की जगह खोज रहा था। मैं कहता हूँ, तुम्हारे पास कोई कपड़ा, कंबल का टुकड़ा उकड़ा है? मैं उससे जूते साफ़ करूँगा। मास्टरनी ने चुपचाप झुककर उसके जूते साफ़ कर दिए। टुट्टू बराबर अपने जूतों की तरफ़ देखता हुआ नहीं नहीं कह रहा था। मास्टरनी ने वैसे ही झुके झुके पूछा, घर पर सब कैसे हैं? मेरे पास तुम्हारे लिए सैकड़ों खत हैं, सिर्फ़ मुरली तुमसे खफा है। तुमने उसके मोजे खूब बुने, वह जाड़े से नीली पड़ी जा रही है। उसने अपनी बहन को सारे खत दे दिए और रोशनी के पास जाकर अपने भीगे बालों पर हाथ फेरने लगा। बीच बीच में वह कुछ बुदबुदा उठता था। मास्टरनी पत्रों से सिर उठाकर उसकी तरफ़ देखती और फिर पढ़ने लग जाती थी। अब उसने खत एक और रख कर इस सोलह साल के लंबे चिकने युवक की तरफ़ देखना और उसके बारे में सोचना शुरू किया। वह उसके बिल्कुल बचपन के बारे में सोचने लगी। उसने सहसा घूम कर कहा, तुम खत नहीं पढ़ रही हो? पढ़ लिया। और वह फिर उसी तरह हथेली को बगल में भींचे इधर उधर टहलने लगी। उसका भाई खड़ा खड़ा उसकी तरफ़ देखता रहा और यह देखकर कि वह खत पढ़ चुकी है, बुदबुदा सा उठा। मुरली के मोजे और मम्मी ने कहा है? मास्टरनी ने जैसे चाकू से काटा। और पापा कैसे हैं? टूटू ने भांडो सा मुँह बनाकर कहा, वैसे ही। पापा रोगी, परित्यक्त, उपेक्षित, उसे कभी खत न लिखते थे और इसीलिए उससे कुछ मांगते भी न थे। तुम क्या करते हो? मैं मैं रोज सवेरे शाम पादरी तिवारी के साथ काम करता हूँ। मम्मी जान ले ले अगर मैं काम न करूँ। मुरली और मम्मी झमकती फिरती हैं।
तुम मर्द हो, उसकी बहन ने जैसे स्वप्न में कहा और फिर वह टहलने लगी। मैं दो साल में पादरी हो जाऊँगा, टूटू ने कुछ गर्व और कुछ दिल लगी से कहा। कुछ देर वह दोनों चुप रहे। मास्टरनी ने एक संदूक पर बैठकर जल्दी जल्दी बुनना शुरू किया। बीच बीच में एक अजीब और कड़वी मुस्कान उसके पीले और दागदार होठों पर छा जाती थी। टूटू ऐन उसी वक्त अपने चारों ओर के गंदे कमरे की टूटी कुर्सियाँ और मैले तकिए की तरफ़ देखकर बार बार सहम सा जाता था। यह क्या है? मुरली की स्टॉकिंग है? उसने अज्ञात भय से भरे हुए मन से कहा। और मास्टरनी भौंक सी उठी। देखते नहीं हो? जब से वह वहाँ से आया था, टुटू का दिल भीगते हुए कंबल की तरह मिनट मिनट भारी होता जा रहा था। वह अपनी बहन, अपने घर के बारे में इस तरह सोच रहा था जैसे दूरबीन से वह नक्षत्र देख रहा हो। खिड़कियाँ बिल्कुल अंधी हो रही थीं। मैले और ऊनी बादल जैसे ठीक धरती पर ही आ जमे थे। किसी के पैरों के जीने पर शोर हुआ। दो छोटी छोटी लड़कियाँ हाथ पकड़े हुए अंदर आ गईं। वह गबरून की ऊँची ऊँची फ्रॉकें पहनी थी और उनके चेहरों पर किसानों की सी झुलस थी। उनमें से एक बड़ी लड़की ने खाट पर एक मैली तामचीनी की प्लेट रख दी। उस पर एक लाल रुमाल पड़ा था। फिर अपनी छोटी बहन का हाथ पकड़कर वह वहीं खड़ी हो गई। क्या तुम प्लेट चाहती हो? मास्टरनी ने बिना सिर उठाए पूछा। दोनों लड़कियों ने एक साथ सिर हिलाकर हाँ कहा। उसने उठकर उसमें से चार अंडे और अधपके टमाटर और एक सस्ता पीतल का ब्रूच निकाल लिया। अपने बाप से कहना टीचर ने हाँ कहा है और उसने खड़े होकर फिर दोनों हाथ बगल में भींच लिए। लड़कियाँ चुपचाप जैसे आई थी वैसे ही चली गईं। टूटू उनको बार बार एक विचित्र दिलचस्पी से देखता रहा। उनके जाने के बाद वह उठकर पूरा पूरा खिड़की की तरफ़ मुँह करके बोला, तुम चाय नहीं पीती लूसी बहन? मास्टर ने एकाएक बीच कमरे में आकर खड़ी हो गई। सुनो, यह पाँच रुपए हैं और यह मुरली का स्टॉकिंग और यह मम्मी का सिंगारदान, और कहना कि कोई मुझसे कुछ न मांगे, सब मर जाएँ, गिरजे में जा पड़े। वह पागलों की तरह दो छोटे छोटे और सिकुड़े हाथों से रुपए, स्टॉकिंग और सिंगारदान का अभिनय कर रही थी और ऐसे बोल रही थी जैसे उसका सारा खून जम रहा हो। मैं मैं कहती हूँ वह गिरजे में जा पड़े, मिशन में मरे। टूटू ने बड़ी पीड़ा से कहा, लूसी बहन। लूसी ने जरा नरम होकर कमरे की खिड़की खोल दी। खिड़की के खुलते ही कमरे में प्रकाश पिंजड़े की चिड़िया की तरह चंचल हो उठा। मेरे पास कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं, तुम मेरा घर झाड़ लो। और उसने खिड़की धमाके से बंद कर दी।
टूटू एक बारगी उस धमाके से चौंक पड़ा, पर कुछ भी न कह सका। मास्टरनी अपने पलंग पर जाकर बैठ गई। उसके दोनों हाथ उसकी पट्टियों को जकड़े थे। आज सारी ज़िंदगी के छोटे बड़े घाव अचानक धकस गए थे। कुछ सोचने की ताब उसमें न थी। सिर्फ़ एक गुट्ठल धीमा दर्द उसके सारे अस्तित्व में लहराने लगा था और अब वह बाहर रिस कर जैसे उसे डुबा देना चाहता था। टूटू ने सहसा कड़ाई से कहा, लूसी बहन। पर इसके साथ ही किसी ने बाहर से भर्राई हुई आवाज़ में कहा, टीचर मैं आ सकता हूँ? टूटू उस तरफ़ बढ़ा, पर घृणा से दौड़ते हुए मास्टरनी ने दरवाज़ा आधा खोलकर बाहर जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया। टूटू ने उसकी एक ही झलक देखी थी। वह एक बुझे हुए चेहरे का अधेड़ किसान था। ऐसे जैसे संडे को गिरजाघरों में टोपियाँ उतारकर भीख मांगते हैं। एक मिनट में मास्टरनी लौट आई। उसका चेहरा पहले से भी सख्त था। उसने टुटू की ओर देखा और मुँह फेर लिया और अपने आप में बुदबुदा कर कहा, मैं ही क्यों? तुमको मुझसे कोई सरोकार नहीं। मैं पूछती हूँ। और वह हथेलियों को बगल में भींच कर और तेज़ी से टहलने लगी। मैं जैसे ज़िंदा दफना दी गई हूँ, पर मुझे कब्र में शांति तो दे दो। वह वाकई हाथ फैलाकर शांति की भीख मांग रही थी। टुटू गुमसुम बैठा हुआ रोशनी को घूर रहा था। सहसा उसने टुटू का हाथ पकड़ लिया। जाओ, सो जाओ। टुटू ने आज्ञा का पालन किया, लेकिन जब वह लेट गया तो मैली और सीली दीवार की तरफ़ मुँह करके रो उठा। पहले तो धीरे धीरे और फिर ज़ोर ज़ोर से। मास्टरनी वैसे ही टहल रही थी, फिर चूर होकर उसी चारपाई पर गिर पड़ी। टुटू आखिर चुप हो रहा, कमरे में सन्नाटा छा गया था। केवल दूर से वो पहरेदारों के विचित्र स्वर चारों तरफ़ पहाड़ों से टकरा कर इस कमरे में गिर पड़ते थे। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलूँगी एक नई कहानी के साथ। नमस्कार।